हेलो एवरीवन वेलकम बैक टो माई चैनल मैं हूँ राखी और आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल फोड ट्रेवल लॉक वित राखी में और यहां देखिए हैथराबार टो बैंगलोर की जर्णी यहां खतम होती है हम अपने डिस्टिनेशन पर पहुंच चुक तो यह काफी बड़ा है हमारे लिए बहुत अच्छा है और साथ में सबसे अच्छी बात यह है कि यहां पे जो कीचन है वो छोटा सा एक प्लैट्फॉर्म ऐसा अटैच किया हुआ है तो बेवी के साथ मैं हूँ तो मुझे उसके लिए फुट वगेरा बनाना पड़ता है तो उसके लिए यह मेरे लिए बहुत ही अच्छा है मुझे तो यह रूम बहुत ही अच्छा लगा और क्योंकि यह में सिटी में है ना इलक्ट्रानिक सिटी में है और नीचे का जो भी सराउंडिंग एरिया है यहां पे हर चीज अविलेबल है तो अगर आपके पास कोई च गरम करके देने के लिए ट्रैवलिंग में तो दूद बागेरा नीचे से ही लाकर मैं यहां पे गरम करके बेबी को दी हूँ और यहां देखे अभी मॉर्निंग टाइम हो गया है और आज हम लोग सब लोग रेडी होके वानट गुट्टा जू जा रही है और यहां पे यहा करेंगे बच्चे और यहां यह देखे यह जो है यह पार्किंग एरिया है बानर गटा जो का आसपास मतलब वैदर काफी अच्छा था ऐसा कुछ गर्मी तो नहीं था दोपहर के टाइम ठीक है इतना भी जादा नहीं है कि हम घूम नहीं सकते हैं और यहां पावित सो गया ह तो हमें साथ में इसके लिए एक ऐसा ट्रॉली रखना पड़ता है क्योंकि हर जगा हम कैरी नहीं कोधी नहीं ले सकते हैं मैं हूँ और पीछे का यह सराउंडिंग एरिया पूरा मार्केट एरिया जो भी बैंगलोर में होंगे या पर जो पहले भी यहां विजिट किये हों है चिप्स वागेरा यह सारा आसपास में जो भी स्टॉल है वह सारा यही सब चीज का है तो यहां पर ना भी हम लोग जंगल सफारी के लिए जा रहे हैं और इसका जो टिकर चार्जेस है वो पर हेट अराउंड एट हंड़ सम्थिंग आता है हम लोगों ने जो लिया है यह जो प्राइस बता रही हूं यह एसी जंगल सफारी का जो प्राइस है वो उसका है बस तो नहीं बोल सकते हो इस तरह का वैन होता है और फुल एसी रहता है तो उसके लिए यह है और पीछे जो लंबी लाइन आप देख रहे हैं वो नॉन एसी लाइन है और इधर जो है कॉलम बना कर जो वेटिंग के लिए रखा गया है ये सारा एसी लाइन है और बाहर का ये जो व्यू है वो है यहाँ पवित ये जो मैं वीडियो के लिए कर रही हूँ न उसके लिए परिशान हो रहा है काफी देर वेट करने के बाद फिर अभी हमारा टर्न आएक और यहाँ पर सभी लोग काफी देर से वेट कर रहे हम लोग ही लास्ट थे ये अराउंड सुबा से आई थिंग 10 o'clock स्टार्ट होता है साम को पाच बजे तक ही रहता है और फाइनली हम अपने जंगल सफारी के लिए निकल चुके हैं यहाँ पर देखे हैं हम पिक्स ले रहा है बहुत ही एक्साइटेड हैं दोनों बच्चे सभी लोग पास से फील करने के लिए देखने के लिए पवित का एक्साइटमेंट लेबल बिल्कुल अलगी है और यहाँ पर देखें यहाँ पर कुछी दूर आने पर यहाँ पर एलिफेंट देखता और इसे देखकर तो पवित बिल्कुल अलगी जो उनमें चला जाता है बिल्कुल लाला की फील कर रहा है उसे लग रहा है कि पता नहीं यह क्या है इत्ता बड़ा यह पहली बार वो देख रहा है यह तो जहां जहां पर stoppage है तो वहां वहां पर I think five minutes ऐसे रुकती है ताकि सभी अच्छे से उस पल को enjoy कर सके उसे feel कर सके वहां पर दूर पर देखिए दो एलिफेंट है और दोनों आपस में बाते कर रहे हैं और आगे देखिए आप मैं इसको music के साथ add कर रही हूं और आप इसे enjoy कीजिए और अगर नहीं है इस चैनल में तो प्लीज चैनल को subscribe कीजिएगा अगर वीडियो पसंद आई तो थोड़ा भी वीडियो से आपको फायदा होता है तो प्लीज चैनल को subscribe ये बीना नाच आए तो आगे वीडियो में आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा तो continue रहिए और अभी ये जो वीडियो है वो 13 मिनट्स का हो गया है तो इसका जो अलग पार्ट है वो next वीडियो में मैं add करूंगी और प्लीज अगर नहीं है तो चैनल को जरूर subscribe कीजिएगा और continue रहिए मेर सफारी में आपको बहुत कुछ देखने को मिलने वाला है झाल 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 तो द Such अ अ आ ये आ ये आ ये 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 येलेलुsystem ये आ औरब coffee ये अ ये येविट आ येपेट नहीं जो नहीं बिता एंगा आप झाली जो उड़ को झाली जो जो झाली जो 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 ख़के लगए झाली जो झाली आपड़ह जो।